Hello friends, welcome to smart Naukri channel. दोस्तों आज हम इस वीडियो में आपसे चर्चा करेंगे RPF ancillary constable का जो trade test चल रहा है उसमें आपको कैसे जो है सामान को रखना है, कैसे काटना है, कैसे कैसे आपको सब कुछ करना है, आपको पूरा वीडियो में के अंदर आपको आज पता चल जाएगा दोस्तों। तो दोस्तों इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा क्योंकि आपके लिए बहुत हेल्पफुल होने वाला है। जिन लोगों का अभी तक आरपीएफ का trade test बाकी है उनके लिए वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले दोस्तों मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर अभी तक आपने स्मार्ट नौकरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि स्मार्ट नौकरी चैनल पर आपको लेटेस्ट अपडेट हमेशा सबसे आगे मिलती है। साथ ही दोस्तों आपको कोई भी नई जानकारी जब भी सरकारी नौकरी से संबंधित आती है या कोई नया फॉर्म आता है तो उसके बारे में आपको सारा नॉलेज यहाँ पर मिल जाता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। तो दोस्तों सबसे पहले मैं बता देना चाहता हूँ कि ये वीडियो मुझे भेजा है दोस्त ने, यानी कि आप स्टूडेंट्स कह सकते हैं या मेरा फ्रेंड कीजिए, वैसे मैं अपने सारे स्टूडेंट्स को अपना दोस्त ही समझता हूँ, इसलिए मुझे एक फ्रेंड्स ने जो भेजा है दिल्ली से अपना ये वीडियो कि सर मेरे साथ जो जो trade test में पूछा गया और मैंने कैसे वहाँ पे जो है किया और उसके बाद मेरा जो है वहाँ पे सिलेक्शन हो गया। जी हाँ दोस्तों, आपने देखा होगा कि trade test में चार सौ से पाँच सौ स्टूडेंट्स जा रहे हैं और वहाँ ज़्यादा से ज़्यादा दस या ग्यारह लोग ही पास हो रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, दस और ग्यारह लोग से ज़्यादा पास कोई नहीं हो रहा है। आप सभी को पता होगा, इससे बल्कि कम में चले जा रहे हैं लेकिन इससे ज़्यादा नहीं जा पा रहे हैं। ये मैंने आपको मैक्सिमम बताया कि दस से लोग दस से ज़्यादा लोग पास ही नहीं हो रहे हैं। तो दोस्तों आपको पता है कि जो स्टूडेंट्स पास हो रहे हैं वो ऐसा क्या अलग करते हैं, ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट होती है कि जो स्टूडेंट पास हो रहा है वो औरों से क्या बेहतर कर रहा है कि चार सौ से पाँच सौ लोग में बस वो दस स्टूडेंट जो है पास हो रहे हैं। तो वो ही मैंने एनालिसिस किया और इसीलिए मैंने उन स्टूडेंट्स को फोकस किया कि जो पास हो रहे हैं। तो ये स्टूडेंट्स की संख्या बहुत ही कम है, आप सभी को पता है। सभी से कांटेक्ट करना भी बहुत मुश्किल हो जाता है क्योंकि वो स्टूडेंट्स कौन है, वो हमारे वीडियो के नीचे आएंगे, कमेंट देखेंगे तो भी हमें कमेंट या मैसेज कर सकते हैं या एक्सपीरियंस वीडियो शेयर कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो है ये है गोरख करके हैं, गोरखनाथ, इनका पूरा नाम है गोरखनाथ सरोज, जो है दिल्ली से, और दिल्ली से इन्होंने अपना वीडियो हमें भेजा है कि सर मैंने इलेक्शन जो दिल्ली में trade test चला था Water Carrier के, वहाँ पर जो है मेरा सिलेक्शन पक्का हो गया। और तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ कि कैसे मैंने जो वहाँ पर सफाई से जो है अपना काम किया और कितनी स्पीड से किया, जिसकी वजह से मुझे ये मेरा सिलेक्शन पक्का हुआ। तो दोस्तों इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताना चाहूँगा कि कैसे गोरखनाथ ने अपने काम को बखूबी निभाया। तो चलिए उनका एक बार वीडियो देख लेते हैं, उसके बाद हम चर्चा करेंगे कि आपको क्या एनालिसिस करना है, आपको क्या जो है इंप्रूवमेंट लाना है अपने अंदर, ताकि आपका भी सिलेक्शन उन छह सौ में से दस स्टूडेंट में से आपका भी नाम शामिल हो। तो अब देखिए दोस्तों कैसे प्रकार जो है गोरखनाथ यहाँ पे कांदा काट रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, आपको जब सब्जी काटने के लिए दी जाती है तो आपको किस स्पीड से और किस हिसाब से आपको कांदा पकड़ना है, कैसे काटना है, देख लीजिए। यहाँ पे उन्होंने अपना लाइव वीडियो बनाकर हमें सेंड किया कि सर मैंने इस प्रकार जो है कांदा काटा था, वहाँ पे सब्जी काटी थी, जिसकी वजह से मेरा वहाँ पे सिलेक्शन पक्का हुआ। तो आप देख सकते हैं किस तरह का बारीक से कांदा हो जा रहा है।
और देख लीजिए उनकी जो स्पीड है, जी हाँ दोस्तों स्पीड देखिए आप कितनी स्पीड से कर रहे हैं और किस प्रकार वो बारीक भी कर रहे हैं। मतलब ऐसा नहीं कि आपसे बड़े बड़े कांदे काट दे रहे हैं, जी नहीं, आप उनकी स्पीड देखिए कितनी एक्यूरेसी के साथ अपना हाथ भी सेफ रखा है उन्होंने, ताकि हाथ भी आपका नहीं कटना चाहिए। और किस प्रकार बारीकी से उन्होंने जो बचे कुछ कांदे हैं जो नहीं कट रहे थे वहाँ से, वो देखिए कैसे टुकड़ों में काट रहे हैं वहाँ पर। तो यही दोस्तों आपको इंपॉर्टेंट चीज़ जो निभाना है वो यही कि आपको जब आप काम करना है, जब भी आपको सब्जी काटना है या कांदा काटना है या आप जो भी कुछ काट रहे हैं तो किस प्रकार उसे बारीकी से काटना है, ताकि जो है आपका हाथ जो है अच्छी तरह से इस चीज़ को निपुण से जो है सीख ले, स्पीड बनी रहे आपकी। मेन चीज़ आपकी स्पीड है दोस्तों, यही चीज़ उनको जो दर्शाता है जो उन्होंने हमसे शेयर किया कि सर मेरी स्पीड बहुत अच्छी थी जिसकी वजह से मेरा सिलेक्शन शायद हो गया। तो दोस्तों जिसका सिलेक्शन हुआ अब हमें उसकी बात तो सुननी ही होगी कि किस प्रकार जो है उनमें क्या स्पेशलिटी थी, क्या उन्होंने अलग किया। तो उनके अलग यही था कि उनका जो स्पीड था जो बहुत अच्छा था, इसीलिए उनका जो है सिलेक्शन हुआ। और इसी स्पीड की वजह से ही जो है आप सभी का भी दोस्तों सिलेक्शन हो सकता है अगर आप अपनी स्पीड को बनाए रखते हैं। तो इस प्रकार दोस्तों आपको कांदा देखिए किस प्रकार उन्होंने बारीकी से काटा और उसके बाद देखिए कांदे को एक जो है थाली में जो है एक साइड में कर दिया। इस प्रकार देखिए आप मिर्ची काट रहे हैं और कितनी स्पीड से काट रहे हैं। सबसे मेन चीज़ ये है कि स्पीड इनकी देखिए और साथ ही इनको कोई हानि भी नहीं पहुंची। ऐसा नहीं दोस्तों आप भी काटने स्टार्ट करते हैं और आप सोच रहे हैं फटाफट काट ले और अगर आपके हाथ में चोट या कुछ लग जाती तो भी आपका जो है सिलेक्शन नहीं होगा दोस्तों, क्योंकि आपने जो है सावधानी नहीं रखी। तो ये चीज़ें आपको बहुत इंपॉर्टेंट रोल निभाने वाली है आपके साथ कि गोरख ने जिस जिस तरह से अपने आप को जो है संभाला और अपनी स्पीड को बरकरार रखा। तो दिल्ली वालों जितने भी स्टूडेंट्स का दिल्ली में होने वाला है या कपूरथला में होने वाला है, जी हाँ दोस्तों आपको पता है trade test जो भी हो कहीं पर भी हो, चाहे वो दिल्ली में हो चाहे कपूरथला में हो, तो कपूरथला में भी होगा तो भी आपको इसी प्रकार जो है अपनी स्पीड को बनाए रखना है और दिल्ली में होगा तो भी, तो दिल्ली हो चाहे कपूरथला आपको इससे कोई मायने नहीं रखता। आपको सिर्फ रखना है मायने ये कि आपको कैसे करना है अपना काम। और बात बता दूं दोस्तों, आरपीएफ के trade test में आपको सिर्फ और सिर्फ कांदा या फिर रोटी बनाना या फिर जो है सब्जी बनाने को लिए नहीं कहा जा रहा है, कुछ नई चीज़ें भी ऐड ऑन हो चुकी, जैसे मसालों के नाम पूछे जा रहे हैं तो आपको मसालों के नाम पता होना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, मसाला कौन कौन से प्रकार का है ये सब कुछ जो है आपको वहाँ पे टेबल पे मिल जाएगा। टेबल समझ लीजिए ये रखा हुआ है, यहाँ पे कई किस्म के मसाले रखे हुए हैं। एक एग्जामिनर आपके साथ रहेगा, बैच वाइज दस दस स्टूडेंट्स को रखे रहेंगे। ये जो मैं बना रहा हूँ दोस्तों डायग्राम में आप देख सकते हैं, यहाँ पे मसाला है, यहाँ पे मसाला, यहाँ पे, यहाँ पे। फिर आपको जो है ये चारों पांचों जो भी हैं आपको सबके नाम बताना है आपको। जी हाँ दोस्तों, इसको सूंघने की आपको इजाज़त नहीं है, आप हाथ से टच कर सकते हैं बस, ऐसा नहीं कि आप टेस्ट भी कर सकते हैं। तो आपको सूंघना और टेस्ट करना नहीं, आपको सिर्फ आंखों देखना है और अपने हाथों से एक बार टच करना है और उसके बाद आपको इसका नाम बताना है। अगर आप पाँचों के पाँचों के नाम बता देते हैं तो ही आपका जो है आगे के लिए भेजा जाएगा। इसके बाद भी ऐसा नहीं कि आपका सिलेक्शन हो गया। आप ये पाँच जो है पहला राउंड है दोस्तों, मसालों के नाम जितने भी है, मसाले, लहसुन, कांदा, प्याज, सभी चीज़ के आपको नाम पता होना चाहिए। जो आपसे वो पूछेंगे आपको दिखाया जाएगा और अगर आपने सब कुछ सही बताया तो ही आपको trade test के लिए अंदर भेजा जाएगा। तब जाके आप सब्जी बनाएंगे या फिर आपको रोटी बनाना पड़ेगा। और रोटी भी दोस्तों मोटी या पतली, ये चीज़ बहुत ज़्यादा जो है जोर दे के मैं बताना चाहता हूँ, क्योंकि यहाँ पे गोरखनाथ ने कहा कि सर काफ़ी स्टूडेंट जो है सिर्फ इसलिए फेल हो गए क्योंकि उनका जो रोटी काफ़ी मोटी हो रही थी। तो रोटी जो है मोटी नहीं होनी चाहिए दोस्तों, मीडियम में रखिए रोटी, ज़्यादा बारीक भी रख देना तो भी नहीं चलेगी। होटल्स में आपने रोटी खाया होगा किस प्रकार एकदम कागज़ की तरह उनकी पतली रोटियाँ होती है, ऐसा भी मत बना देना। मीडियम रोटी जो आप घर पर नॉर्मली खाते हैं, जो आपकी मदर या सिस्टर जो भी आपके लिए बनाती हैं जो अच्छा खाना, उसी के हिसाब से आप जो है पतला या मीडियम जो है बनाइए रोटी, ताकि आपका जो है सिलेक्शन में कोई बाधा ना पड़े। और साथ ही गोरखनाथ से हमसे ये भी सीखने को मिला कि सर एक्यूरेसी जो है बहुत इंपॉर्टेंट रोल निभाती है, यानी कि आप जिस प्रकार काम कर रहे हैं वो स्पीड भी अच्छी होनी चाहिए और आपका काम भी अच्छा होना चाहिए। ये दोनों चीज़ों को बैलेंस करना। जी हाँ दोस्तों, ये बैलेंस होंगे, ये पैरेलल में होंगे, तभी जो है आपका सिलेक्शन होगा। अगर आप ये सोचते हैं कि आपकी स्पीड, बहुत लोग ऐसे हैं जो बहुत तेज़ी से काम कर रहे हैं, सर आटा सानते ही फटाफट पानी मिलाते हैं, फटाफट इतना तेज़ी से करते हैं तो कभी उनका तावा गिर जा रहा है, कभी उनका जो है भट्टी बंद हो जा रहा है, कभी कभी पैथन ज़्यादा हो जा रहा है, जो हम आटा लगाते हैं वो ज़्यादा हो जा रहा है, कभी रोटी बनाते समय वो है चिपक जा रही है। तो ये ये सब चीज़ें आपके साथ ये क्यों हो रही है, क्योंकि आप नर्वस में हैं, आप काफ़ी स्पीड के साथ काम कर रहे हैं, लेकिन आप ये नहीं देख रहे कि आपकी जो है एक्यूरेसी कितनी रह जाती है। यानी अगर आप सही ही नहीं कर पाएंगे तो आपकी स्पीड से कोई मायने नहीं रखता दोस्तों। स्पीड तब देखी जाएगी आपकी जब आपका काम अच्छा होता है, यानी कि आपको कम समय में काम के साथ जो है निपुणता दिखानी है, यानी कि आप कितने माहिर हैं ये आपकी एक्यूरेसी भी दिखाती है और साथ में आपकी स्पीड भी दिखाती है। तो गोरखनाथ से हमने ये सब कुछ सीखा और ये सब कुछ आपके लिए है दोस्तों, क्योंकि आपको भी सफल होना है और सफल स्टूडेंट के साथ ही जो हम जाएंगे, क्योंकि जो सफलता की सीढ़ी चढ़ता है उसी के पास वो नॉलेज होता है, उसी के पास वो जो है स्पेशल स्किल होता है जो अपने को सीखने को मिलता है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको गोरखनाथ से काफ़ी कुछ सीखने को मिला है। अगर आपको और भी कुछ पूछना हो तो आप वीडियो के नीचे कमेंट कीजिए, हमारे पास गोरखनाथ का नंबर है, हम आपके साथ शेयर कर देंगे ताकि आप उनसे डायरेक्टली बात कर सकते हैं या फिर हम हमारे थ्रू भी आप जा सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये वीडियो और जानकारी अच्छी लगी। अगर जानकारी अच्छी लगी दोस्तों तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें। साथ ही दोस्तों चैनल पर अगर आप पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि स्मार्ट न्यूज़ चैनल पर आपको लेटेस्ट अपडेट और इसी प्रकार जितने भी सफल स्टूडेंट्स हैं हम सभी का जो है एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर करने वाले हैं। Thank you so much दोस्तों।